हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। बच्चों की छोटी छोटी भूख हो या फिर मिठाई की क्रेविंग, इसे सेटिस्फाई करने के लिए आज की ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट है। इसे आप Dessert की तरह भी यूज़ कर सकते हैं या फिर स्नैक्स में बना लें। इसे बनाने के लिए आपके घर में जो भी फ्रूट रखा हो आप उसी को यूज़ करके इसे बना सकते हैं, जैसे कि बनाना, एप्पल, पियर, पाइनएप्पल। यहाँ पर मैंने बनाना का यूज़ किया है। आपको जो भी फ्रूट पसंद है आप उसे ले लें। चलिए बना लेते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएँ जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलें। सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो केले ले लिए हैं। केले पके हुए ही लेंगे, यदि ये ज़्यादा पके हुए हैं तो और भी अच्छा है। इन्हें छील लेते हैं और रफली चॉप कर लें। मैंने इन्हें बीच में से पहले स्प्लिट कर दिया है जिससे कि इसके छोटे-छोटे पीसेस हो जाएं। पीसेस छोटे रहेंगे तो केला जल्दी ही पक जाएगा। यहाँ पर मेरे केले थोड़े से कम पके हुए हैं, आपके पास यदि ज़्यादा पके हुए केले हैं तो आप उन्हें ही यूज़ करें। अब एक पैन ले लें जिसमें कि दो बड़े चम्मच Butter डाल दें और इसे भी मेल्ट करने के लिए रख दें। जब Butter मेल्ट हो जाएगा तो इसमें जो हमने केले काट के रखे हैं उन्हें डाल दें। इन्हें मिक्स कर दें। केले को बीच-बीच में दबाते भी रहेंगे जिससे कि एक जैम जैसा टेक्सचर हमें मिल जाए। यहाँ पर केले को हमें ब्राउन नहीं करना है। जैसे ही इसमें जैम जैसा टेक्सचर मिल जाएगा गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे। देखिए ये जैम जैसा बन गया है। अब इसे गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दें। अब इसमें चौथाई चम्मच छोटी इलायची पाउडर, Cardamom Powder डाल दें। इसमें क्रंचीनेस देने के लिए एक बड़ा चम्मच कटे हुए बादाम भी डाल दें। आप अपनी पसंद के इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट, Chocolate चिप्स डाल सकते हैं और यदि आपको क्रंचीनेस नहीं चाहिए तो आप इसे स्किप कर दें। मेरे केले थोड़े से कम पके हुए थे, इसीलिए मैं यहाँ पर एक बड़ा चम्मच चीनी भी ऐड कर रही हूँ। आपके केले यदि ज़्यादा पके हुए हैं तो चीनी को स्किप कर दें, क्योंकि ज़्यादा पके हुए केले ऑलरेडी काफ़ी मीठे होते हैं। यहाँ पर हम चीनी को लास्ट में गैस ऑफ करने के बाद ही डालेंगे, हमें चीनी को कैरमलाइज नहीं करना है। पैन हमारा थोड़ा गर्म है तो चीनी इसमें मिक्स हो जाएगी। ये भी मिक्स हो गई है, इसे ठंडा होने के लिए रख दें। अब रोल बना लेते हैं। हमने जो क्वांटिटी ली है इससे पाँच रोल बनकर तैयार हो जाएंगे, इसीलिए मैंने यहाँ पर पाँच स्लाइस Bread के लिए हैं। यहाँ Bread हम फ्रेश ही लेंगे जिससे कि रोल बनाने में हमें प्रॉब्लम ना हो। इनके साइड्स को अलग कर दें।
हम इसके बीच वाली साइड को ही यूज़ करेंगे। इसी तरह से दूसरी स्लाइस के भी साइड्स को काट लें। इसी तरह से हम सारी ब्रेड स्लाइसेस के किनारे काट लेंगे। अब इन्हें रोलिंग पिन से रोटी की तरह बेल लें। सारी स्लाइसेस को ही हम बेल कर रख लेंगे, जिससे कि ब्रेड थोड़ी सी फ्लैट हो जाएगी और हमें फिलिंग में प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब एक ब्रेड स्लाइस ले लें और उसके चारों तरफ थोड़ा सा पानी लगा लें, जिससे कि ब्रेड आसानी से चिपक जाए। अब हमने जो फिलिंग बनाई है उसमें से एक चम्मच फिलिंग को ब्रेड के एक साइड में रख लेंगे और इसका एक टाइट रोल बना लेंगे। इसे हाथों से थोड़ा सा दबा दें, किनारों को भी अच्छी तरह से प्रेस कर दें, जिससे कि फिलिंग बाहर ना निकले। इसके किनारों को भी थोड़ा सा दबा देंगे। लीजिए, रोल तैयार हो गया है। इसी तरह से दूसरी ब्रेड को ले लें और उसके ऊपर भी थोड़ा साइड्स में पानी लगा दें। अब फिलिंग को थोड़ा सा साइड में रख के उसका एक टाइट रोल बना लें और इसी तरह से सारे रोल तैयार कर लें। अब इन्हें सेक लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, जिसमें कि दो बड़े चम्मच बटर डाल दिया है। अब इसे मेल्ट कर लें। बटर को पूरे पैन में अच्छी तरह से फैला दें, जिससे कि पूरे पैन पर बटर लग जाए। जब बटर अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा तो रोल्स को सिकने के लिए इस पर रख दें। यहाँ पर गैस को हम लो मीडियम पर ही रखेंगे, नहीं तो हमारी ब्रेड जल जाएगी। जब ब्रेड थोड़ा सा सिक जाए तो उसे पलट दें और दूसरी साइड से भी सेक लें। देखिए कितनी अच्छी सी सिक गई है। इसे साइड से सेकने के लिए साइड वे भी रख लें और चारों तरफ से सेक लें। इसे सिकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में ही ये सिक जाती हैं। और गैस की फ्लेम को भी हम लो मीडियम पर ही रखेंगे, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी जल भी जाती हैं। इन्हें गर्मा-गर्म सर्व कर लें। इसे Chocolate syrup या फिर Honey के साथ गार्निश करें। मैंने यहाँ पर Honey का यूज़ किया है। ये सभी को बहुत पसंद आता है। बच्चों की छोटी-छोटी भूख के लिए तो ये बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है। जब कभी गेस्ट घर में आने वाले हों और घर में कोई मिठाई भी ना हो तो आप इसे तुरंत बना सकते हैं। इसमें आप अपनी पसंद के कोई भी फ्रूट्स डाल दें और फिलिंग में कोई भी ड्राई फ्रूट या चॉकलेट चिप्स ऐड कर सकते हैं। इसे आप जब भी खाएंगे तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि यह किस फ्रूट से बनाया है। एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। मिलते हैं कुछ और इनोवेटिव रेसिपीज़ के साथ।